नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साहित्य ज्योति में। आज हम लोग कक्षा ग्यारहवीं के पाठ्यक्रम से सूरदास के पद नामक पाठ को पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम लोग सूरदास जी द्वारा रचित वात्सल्य के पद और भ्रमर गीत के दो पदों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम सूरदास जी के कवि परिचय या फिर उनके जीवन परिचय को देखेंगे। तो सूरदास जी कृष्ण भक्ति काव्य धारा के सर्वश्रेष्ठ कवि थे। कई बार जो बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं उसमें पूछा जाता है कि सूरदास जी किस काव्यधारा के कवि थे, तो वहां आपको ध्यान रखना है कि सूरदास जी भक्ति काल के कृष्ण भक्ति काव्यधारा के प्रमुख कवि रहे हैं और इनका जन्म 1540 विक्रम संवत यानी कि चौदह ईस्वी में सीही नामक ग्राम में हुआ। इनके गुरु वल्लभाचार्य जी थे और ये मुख्य रूप से वात्सल्य और श्रृंगार के अनंतम कवि रहे हैं, यानी कि वात्सल्य के पद और श्रृंगार के पद बहुत ही सुंदर लिखते हैं। इनकी प्रमुख रचनाओं की यदि हम बात करें तो इसमें सुरसागर, सुरसारावली और साहित्य लहरी प्रमुख रहे हैं। काव्य विशेषताओं को यदि हम देखें तो काव्य विशेषताओं में बाल कृष्ण के सौंदर्य, उनकी चपल चेष्टाओं, क्रीड़ाओं और कृष्ण व गोपियों के अनन्य प्रेम का सरस एवं सजीव चित्रण देखने को मिलता है। सूरदास जी के पद में भक्ति और विनय भी हमें देखने को मिलता है। इनके पदों की भाषा की बात करें तो यह मुख्य रूप से ब्रज भाषा है, यानी सूरदास जी की जो पद हैं वो ब्रज भाषा में रचित हैं। इसके अलावा विविध राग रागनी एवं साहित्य भी देखने को मिलता है, उसमें संगीत भी हमें दिखलाई पड़ता है। गेयता है, स्वाभाविकता, सरसता, मार्मिकता, ये सभी उनकी रचनाओं में देखने को मिलते हैं। ये सारे गुण उनकी रचनाओं में बेजोड़ बनकर आए हुए हैं और उनके जीवन का प्रमुख लक्ष्य श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन करना रहा है। इनकी मृत्यु संवत 1620 ईस्वी यानी कि पंद्रह ईस्वी में हुई थी। यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा बच्चों कि कई बार पूछा जाता है कि सूरदास जी की मृत्यु या जन्म जब विक्रम संवत में पूछेगा तो आपको विक्रम संवत में बताना होगा और यदि ईस्वी में पूछ रहा है तो आपको ईस्वी में बताना होगा, तो आपको ये ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो ईस्वी से विक्रम संवत कैसे बनता है? देखिए, विक्रम संवत जो है वो एक हिंदू पंचांग है और ईस्वी जो है वो क्रिश्चियन एरा के हिसाब से चलता है। तो जो ईस्वी है उसमें आप संतावन वर्ष जोड़ दे तो विक्रम संवत बन जाता है। ठीक है, तो आप यदि पंद्रह ईस्वी में संतावन वर्ष जोड़ दें तो विक्रम संवत बन जाएगा। ठीक है।
ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, असमंजस में पड़ जाते हैं कि ये क्या चीज पूछा गया है। ठीक है, आइए अब हम पदों को देखते हैं। तो देखिए, ये सूरदास जी द्वारा रचित आपके पाठ्य में जो आया है, पाठ्य पुस्तक में जो आया है वात्सल्य के पद, ये इसका पहला पद है। ठीक है, ये पूरा पद है। ठीक, किसी भी व्याख्या को करते समय उसके चार अंग होते हैं, आपको पता ही है, संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेष। ठीक है, ये चार भाग होते हैं। तो सबसे पहले हम इस पद के लिए संदर्भ देखेंगे। तो संदर्भ क्या है कि प्रस्तुत पद कविवर सूरदास जी द्वारा रचित वात्सल्य के पद नामक पाठ से अवतरित है। और इस पूरे पद के लिए प्रसंग देखते हैं। देखिए, इस पहले वाले पद में से कोई भी पंक्ति आपको उठा कर दी जाए और पूछा जाए कि इसका प्रसंग बतलाइए, तो आप इसी प्रसंग को लिखिएगा। ठीक है, पूरे पद के लिए यही प्रसंग है। तो क्या प्रसंग है देखिए, प्रस्तुत पद में श्री कृष्ण माता यशोदा से अपने बड़े भाई बलराम की शिकायत करते हैं। कृष्ण के सांवले रंग को लेकर बलराम जो है उन्हें चिढ़ाते हैं, उनके साथ दूसरे ग्वाल बाल भी उन्हें चिढ़ाते हैं। तब श्री कृष्ण रुष्ट होकर माता यशोदा के पास जाते हैं। ठीक है, तो ये आपका प्रसंग है। आइए अब हम व्याख्या देखना शुरू करते हैं। देखिए, मैया, मैया यानी माँ, मोही यानी मुझे, मैया मोही दाऊ, दाऊ यानी बलराम, बलराम, बहुत खिजायो, खिजायो यानी चिढ़ाया। ठीक है, मैया मोही दाऊ बहुत खिजायो, मोसो कहत, मोसो यानी मुझसे, मुझसे, मुझसे कहत, मोल को लीनो, मोल को लीनो यानी खरीद कर लिया। ठीक है, तू जसुमति कब जायो, जायो यानी जन्म दिया। ठीक है, कहाँ कहो यही रीस के मारे, रीस यानी गुस्सा, क्रोध के मारे, खेलन हो, हो यानी मैं। ठीक है, खेलन यानी मैं। ठीक है, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, नहीं जाता। पुनि पुनि, पुनि पुनि यानी बार बार, कहत कौन है माता कौन है तेरो तात, तात यानी पिता, गोरे नंद जशोदा गोरी तू कत श्यामल गात, श्यामल यानी सांवला।
ठीक है, देखिए व्याख्या देखिए। तो श्री कृष्ण जी माता यशोदा से शिकायत करते हुए कहते हैं कि हे माँ, मुझे बलराम भैया बहुत चिढ़ाते हैं। मैया मोहि दाऊ बहुत खिजाइयो, बलराम भैया मुझे बहुत चिढ़ाते हैं। मोसो कहत, मुझसे कहते हैं, मोल को लीनो, तुम्हें खरीदे, तुम खरीदे गए हो, तुम्हें खरीद कर लिया गया है। तू जसुमति कब जायो, तुमको माता यशोदा ने कब जन्म दिया है। कहाँ कहो इही रीस के मारे, क्या कहूँ, कहाँ कहूँ, क्या कहूँ, इस इही रीस के मारे, इसी क्रोध के कारण खेलन भी नहीं जात, खेलन हो नहीं जात, खेलन हो नहीं जात मतलब खेलने भी नहीं जाता हूँ। पुनि पुनि कहत कौन है माता, वे बार बार मुझसे कहते हैं कौन है माता, कि तुम्हारी कौन माता है, कौन है तेरो तात, कौन तुम्हारे पिता है। गोरे नंद जशोदा गोरी, नंद बाबा गोरे रंग के हैं, माता यशोदा भी गोरी रंग की हैं। तू कत श्यामल गात, फिर तुम क्यों काले रंग के हो, सांवले रंग के हो। ठीक है, आइए आगे के पंक्तियों को देखते हैं। चुटकी दे दे ग्वाल नचावत हसत सबे मुस्कात, मुस्कात यानी खुश होते हैं। ठीक है, तू मोही को मारन सीखी दाव ही कभी न खीजे, खीजे यानी गुस्सा। ठीक है, मोहन मुख रीस की ये बातें जसुमति सुनी सुनी रीझे, रीझे यानी खुश होती हैं। सुनहु कान बलभद्र चबाई जनमत को ही धूत, सूर श्याम मोही गोधन को सो हो माता तू पूत। तो फिर कृष्ण क्या कहते हैं, कहते हैं कि चुटकी दे दे ग्वाल नचावत, उनके कहने पर यानी बलराम के कहने पर सभी ग्वाल बाल जो हैं वो चुटकी बजा बजा कर मुझे चिढ़ाते हैं। हसत सबे मुस्कात, हंसते और मुस्कुराते हैं। तू मोही को मारन सीखी, और तुम तो केवल मुझको ही मारना पीटना जानती हो। दाव ही कभी न खींचे, और बलराम भैया को तो कभी कुछ नहीं कहती हो। मोहन मुख रीस की ये बातें, बालक श्री कृष्ण के मुख से ये क्रोधपूर्ण, रीस यानी क्रोध, ठीक है, क्रोधपूर्ण बातों को सुनकर जसुमति सुनी सुनी रीझे। माता यशोदा मन ही मन बहुत प्रसन्न होती हैं और कहती हैं, क्या कहती हैं, सुनहु कान बलभद्र चबाई जनमत को ही धूत। कहती हैं सुनो कृष्ण, तुम्हारा भाई बलराम जन्म से ही धूर्त यानी कि बदमाश है। सूर श्याम मोही गोधन की सो हो मात तुम पूत। सूरदास जी कहते हैं कि माता यशोदा कहती हैं कि मुझे गोवर्धन, गोधन यानी गोवर्धन, गोवर्धन की सौ, सौ यानी सौगंध है, मैं ही तेरी माता हूँ और तुम ही मेरे पुत्र हो, मेरा तू ही मेरा पुत्र है। ठीक, अब जैसा कि मैंने बताया था कि किसी भी व्याख्या के चार अंग होते हैं, संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेष। तो आइए अब हम इस पहले पद के विशेष को देख लेते हैं। देखिए इस पद में पहला, इस पद में बच्चों के स्वभाव का बड़ा ही सजीव एवं सटीक वर्णन किया गया है। दूसरा, कविवर सूरदास बाल मनोव्रत मनोवृत्ति के यानी बच्चों के मन मनोविज्ञान के बहुत ही कुशल पारखी हैं। तीसरा, इस पद में माता यशोदा के वात्सल्य से परिपूर्ण हृदय की भी सुंदर झांकी मिलती है। और चौथा, भाव सौंदर्य, अर्थ गौरव, सघन माधुर्य के कारण यह पद अतिशय मर्म स्पर्शी हो गया है। और यदि पांचवा बात करें जिसमें ब्रजभाषा के बारे में बतलाया गया कि ब्रजभाषा की संप्रेषणीयता यानी कि इसमें समझाने की ताकत बहुत अधिक है, बहुत ही अच्छी भाषा का प्रयोग, बहुत ही सरल, सहज एवं मधुर भाषा का प्रयोग किया गया है, जिससे जो बात सूरदास जी कहना चाहते हैं वो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाती है। ठीक है, आइए दूसरे पद को हम देखते हैं। वात्सल्य का जो दूसरा पद है, मैया मैं नहीं माखन खायो। ठीक है, जो हमारा दूसरा पद है मैया मैं नहीं माखन खायो, इसे देखते हैं। ये हमारा दूसरा पद है। इस पद का संदर्भ देखिए कि प्रस्तुत पद में ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि सूरदास जी द्वारा रचित वात्सल्य के पद नामक पाठ से यह उद्धृत है। ठीक है, अब इसी पद का प्रसंग देखते हैं। देखिए इस पद का जो प्रसंग है उसे हम देखेंगे। इस पद में से, इस दूसरे पद में से, यानी मैया मैं नहीं माखन खाइयो, जो ये हमारा दूसरा वात्सल्य का पद है, इस पद में से कोई भी पंक्ति आपको दी जाए उसका प्रसंग आप यही लिखेंगे। ठीक है, कि प्रस्तुत पद में बाल श्री कृष्ण अत्यंत नटखट और चंचल हैं। वे पड़ोसिन के घर में घुसकर ऊंचे स्थान पर रखे मक्खन को उतार कर खा जाते हैं, किंतु उसी समय पकड़ लिए जाते हैं। पड़ोसिन उन्हें माता यशोदा के पास लाती है और शिकायत करती है। इस पर माता यशोदा उन्हें सुटकन सुटकुन सुटकुन यानी छोटी सी पतली छड़ी लेकर धमकाती हैं। तब श्री कृष्ण जी बड़ी चतुराई से स्वयं को निर्दोष सिद्ध करते हैं। ये प्रसंग है। आइए अब हम इस पद की व्याख्या देखते हैं। पहले की चार लाइनें। मैया मैं नहीं माखन खायो, खायो यानी खाया। मक्खन चुराकर खाते समय एक गोपी द्वारा रंगे हाथ कान्हा को पकड़ लिया जाता है। कृष्ण को पकड़ लिए जाने पर यशोदा के पास लाए जाने पर बालक श्री कृष्ण माता यशोदा से अपनी सफाई देते हुए कहते हैं कि हे माँ, मैंने माखन नहीं खाया है, मैया मैं नहीं माखन खायो। ख्याल परे ये सखा सबे मिली मेरे मुख लपटायो। ख्याल पड़ता है, ख्याल पड़ता है यानी जान पड़ता है, जान पड़ता है कि ये जो मेरे सभी सखा हैं, मित्रगण है, ये सभी आपस में मिलकर मेरे मुख पर ये जो मक्खन है, दही है, इसको लपेट दिए हैं। ये ग्वाल बाल मुझसे दुश्मनी करते हैं और इन्होंने ही जबरदस्ती मेरे मुख में मक्खन लिपटा दिया है। फिर क्या कहते हैं, देख तू ही छींके पर भाजन ऊंचे धरी लटकायो। तो छींका क्या होता है? छींका जिसे हम सिकहर भी कहते हैं। छींका आप देखे होंगे जो मक्खन का जो पात्र है ना, ऊपर लटका कर रखा जाता है, ठीक है, ऐसे रहता है, उसमें ऊपर लटका के रखा जाता है मक्खन के, मक्खन के पात्र को, बर्तन को, उसे हम छींका कहते हैं। वही कृष्ण कह रहे हैं कि तुम ही देखो मक्खन का जो बर्तन है, देख तू ही छींके पर भाजन ऊंचे धरी लटकायो। मक्खन का जो बर्तन है, छींका है, छींका पर है, यानी कि ऊंचे स्थान पर लटका कर रखा हुआ है। हौजू कहत नान्हे कर, कर यानी हाथ, नान्हे यानी नन्हा, नन्हा यानी छोटा, ठीक है। आप अपने में कैसे करी पायो? मैं कहता हूँ मैंने अपने नन्हे हाथों से उसे किस प्रकार पाया? क्या मेरे ये छोटे छोटे हाथ वहां तक पहुंच सकते हैं? यदि नहीं तो फिर मैंने मक्खन की चोरी कैसे की? इतना कहकर श्री कृष्ण ने एक चालाकी की, बड़ी चालाकी से श्री कृष्ण इस बात को कहते हैं, ठीक है। आगे की पंक्ति देखते हैं, ये चार पंक्तियां हैं, ठीक है। मुख दधि पोछी बुद्धि इक कीन्ही, दोना पीठी दुरायो। दोना यानी दोना किसे कहते हैं? पत्ते का बर्तन। यहाँ मैं लिख देती हूँ, पत्ते का कटोरी जैसा बर्तन, ठीक है। दुरायो यानी छिपाया, ठीक है। डारी साटी, साटी समझते हैं ना, जो छोटी सी छड़ी होती है, डारी यानी छोड़कर, ठीक है, छोड़कर यानी माता यशोदा जो है वो जो छोटी सी छड़ी ली हुई थी उसे उन्होंने छोड़ दिया। मुस्काई जसोदा श्याम ही कंठ, कंठ यानी गले लगाए, श्याम ही यानी कृष्ण को। बाल विनोद मोद मन मोहियो, भक्ति प्रताप, भक्ति प्रताप दिखायो। सूरदास जसुमति को यह सुख शिव बिरंची नहीं पायो। शिव यानी शिव और विरंची यानी ब्रह्मा, ठीक है, नहीं पायो। तो श्री कृष्ण क्या चालाकी करते हैं?
कृष्ण चालाकी यह करते हैं कि तुरंत मुख से लगे दधी को वे पोंछ लेते हैं। मुख दधि पोछी, यानी मुख में जो, मुख के ऊपर जो दही लगी हुई थी उसे पोंछ लेते हैं और हाथ के दोने, ठीक है, जो दोना पीठी दुरायो, क्या करते हैं, हाथ के दोने को यानी उस जो कटोरी रहती है उसको पीठ के पीछे छिपा लेते हैं। उनकी इस बाल सुलभ वाक चातुरी यानी बोलने की कला और क्रियाकलाप को देखकर माता यशोदा क्रोध, माता यशोदा का जो क्रोध रहता है वो वात्सल्य भाव यानी कि प्रेम में बदल जाता है और वह तुरंत अपने हाथ की छड़ी को दूर फेंक कर, ये जो पंक्ति है ना, डारी साटी मुस्काए जसोदा, डारी, डारी यानी छोड़ दिया अपने हाथ की साटी, साटी यानी छड़ी, छड़ी को दूर फेंक कर बालक श्री कृष्ण को प्रेम से गले लगा लेती हैं, श्याम ही कंठ लगायो। इस प्रकार श्री कृष्ण ने बाल लीला के सुख से माता यशोदा का मन मुग्ध करके भक्ति के प्रताप को दिखा दिया। फिर क्या सूरदास कहते हैं कि सूरदास जसुमति को यह सुख से बिरंची नहीं पायो। सूरदास कहते हैं कि जिस परम ब्रह्म के सामीप्य यानी निकटता का सुख भगवान शंकर और ब्रह्मा भी अपने मुख से गाते हैं, उसको माता यशोदा ने अपनी भक्ति के प्रभाव से बड़ी सहजता से प्राप्त कर लिया। ये जो अंतिम पंक्ति है आपकी, सूरदास जसुमति को यह सुख शिव बिरंची नहीं पायो। ठीक है, तो अब इसकी विशेषता को आप देख लीजिए कि में एक नंबर विशेषता ये है आपका कि चोरी करते समय पकड़े जाने पर बच्चे किस तरह सोचते हैं, वे किस तरह स्वयं को निर्दोष बताने के लिए प्रयास करते हैं, का सार्थक चित्रण है। ठीक है, श्री कृष्ण की बाल क्रीड़ाओं, वाकपटुता, माँ यशोदा के प्रेम विहल हृदय और मनोदशा का अंकन किया गया है। तीसरा, इस पद में भावानुकूल भाषा का प्रयोग दिखलाई पड़ता है। और चौथा, वात्सल्य चित्रण की दृष्टि से यह पद काफी अनूठा है। ठीक है, आइए अब हम जो है भ्रमर गीत के पदों को देखते हैं। ठीक है, भ्रमर गीत का पहला पद, ऊधो मन नहीं हाथ हमारे। तो इसके संदर्भ को देखिए। प्रस्तुत पद हमारी पाठ्य पुस्तक में सुर सागर से संकलित भ्रमर गीत से उद्धृत किया गया है और इसके महाकवि सूरदास जी हैं। तो इसका प्रसंग क्या है कि प्रस्तुत पद में गोपियों ने निराकार की आराधना के प्रति अपनी असमर्थता, निराकार ब्रह्म, ऊधो जो है वो उन्हें निराकार ब्रह्म का ज्ञान देते हैं, तो उस पर कहते हैं कि एक सेकंड, हाँ, तो उस पर जो है वो कहते हैं कि निराकार ब्रह्म की भक्ति वे नहीं कर सकते हैं, ठीक है, अपनी असमर्थता व्यक्त करते हैं और इसके साथ ही अपने तर्कों से, अपनी उत्तरों से उद्धव को भी जो है वो निरुत्तर कर देते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। हम्म, ऊधौ मन नहिं हाथ हमारे, रथ चढ़ी हरि संग संग लय, मथुरा जब ही सिधारे। सिधारे यानी गए। नातु, नातरु, नातरु यानी अन्यथा, ठीक है, अन्यथा नहीं तो, अन्यथा कहाँ जोग हम छाड़ी, छाड़ी यानी छोड़ते, अति रुचि, रुचि यानी चाहत या इच्छा आप कह सकते हो, के तुम लाए, लाए यानी लाए हो, ठीक है। आइए देखते हैं। तो इसमें उद्धव, जब उद्धव जो है, उद्धव जी जो है वो गोपियों से निराकार ब्रह्म की उपासना के लिए कहते हैं, तब गोपियां अपनी असमर्थता यानी कि उस निराकार ब्रह्म की वो भक्ति नहीं कर सकती हैं, अपनी उस असमर्थता को व्यक्त करते हुए कहती हैं कि हे उद्धव, हमारा मन हमारे हाथ में नहीं है। ऊधौ मन नहिं हाथ हमारे, हे उद्धव हमारा जो मन है वो हमारे हाथ में नहीं है। रथ चढ़ाई हरि संग गए ले, मथुरा जब ही सिधारे। उसे तो भगवान कृष्ण जब मथुरा गए, ठीक है, तब अपने साथ रथ पर चढ़ाकर ले गए। ना तरु नहीं तो अन्यथा कहाँ जोग हम छाड़ ही, आपके द्वारा अत्याधिक रुचि पूर्वक लाए गए योग को हम भला क्यों त्यागती। ये जो है पंक्ति कि ना तरु कहाँ जोग हम छाड़ी अति रुचि कै तुम लाए, अन्यथा आप जो अपनी इतनी इच्छा से इस योग को लेकर आए हैं उसे हम भला क्यों छोड़ते। पर हे उद्धव, हमारा मन तो श्री कृष्ण के साथ ही चला गया है, ठीक है। के बाद देखते हैं, हम तो अखती श्याम की करनी, अखती नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर शब्द है हम तो झखती, ये क्या शब्द है, झखती, ठीक है, झखती, ठीक है। हम तो झखती श्याम की करनी, मन लय जोग पठाए, अजहू मन आपन हम पावे। अजहू यानी आज, ही मन आपनो, आपनो यानी अपना, हम पावे तुमते होई तो होई, सुर सपत हमें कोटि तिहारी कहीं करेगी सोई। तो झकती यानी देखिए क्या कह रहे हैं, हमें तो भगवान श्री कृष्ण के इस कार्य से बड़ा दुख हुआ, बहुत ही ज्यादा दुख हुआ है, ठीक है, कि वे क्या किए हैं, वे हमारा मन, मन ले जोग पठायो, वे हमारा मन तो अपने साथ लेके चले गए और उसके बदले में क्या भेज दिया, योग भेज दिया। यदि वे हमारे मन को नहीं ले जाते तो उनके द्वारा भेजे गए योग को हम नहीं त्यागती, यानी उसे हम अपना लेते हैं ना। यदि अभी भी कह रही हैं अजहू मन आपनो हम पावे तुमते होई तो होई, यदि अभी भी अपना मन हमें प्राप्त हो जाए, अजहू मन आपन पावो, यदि अभी भी हमें हमारा मन प्राप्त हो जाए तो तुम्हारे योग को हम सब अपनाएंगे, तुमते होई तो होई। फिर क्या कह रही हैं कि यदि तुम्हारे पास हो तो हमें दे दो, तुमते होई तो होई, तुम्हारे पास है तो हमें दे दो। फिर आगे कहती हैं सूर सपत हमें कोटि तिहारी कहीं करेंगी सोई। सूरदास जी कह रहे हैं कि गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि हे उद्धव, हम तुम्हारी करोड़ों कस्में खाकर कहती हैं, शपथ हमें कोटि तिहारी, हमें तुम्हारी करोड़ों कस्में हैं कि यदि तुम हमारा मन हमें दे दोगे तो तुम जो कहोगे वही हम करेंगे, कहीं करेंगी सोई, तुम जो कहोगे वही हम करेंगे। ठीक है, इसका हम काव्यगत सौंदर्य देखिए कि गोपियों के तर्कों के आगे उद्धव जो है वो निरुत्तर हो गए हैं, अपने वाक्य चातुर्य से योग के प्रति अपनी असमर्थता जता दी है। वास्तव में जो गोपियां थी वो तो प्रेम के भाव को समझती थी ना, योग योग और वो सब उन्हें नहीं आता था। तो उनकी जो भाषा है वो है ब्रज, शैली जो है वो मुक्तक काव्य, छंद, गेय पद, रस, वियोग श्रृंगार है। आपको पता है भ्रमर गीत में वियोग श्रृंगार ही हमें देखने को मिलता है। गुण जो है वो माधुर्य गुण है। अलंकार जो है वो अनुप्रास अलंकार। शब्द शक्ति मनले योग पठायों में व्यंजना है। ठीक है, इसे आप लिख लें। आइए अब हम लोग आखिरी का जो भ्रमर गीत का आखिरी पद है उसे देखते हैं और इस पाठ का भी जो आखिरी पद है उसे देखते हैं कि मधुबन तुम कत रहत हरे। ठीक है, ये हमारा पद है। अब इसका हम संदर्भ देखते हैं कि प्रस्तुत पद हमारी पाठ्यपुस्तक काव्य संकलन, काव्य संकलन नहीं है, हमारे पाठ्यपुस्तक का नाम क्या है, हिंदी पाठ संकलन। ठीक है, हमारी पाठ्यपुस्तक का नाम क्या है, हिंदी पाठ संचयन में सुर सागर में से संकलित भ्रमर गीत से उद्धृत किया है। इसके रचयिता महाकवि सूरदास जी हैं। ठीक है, आप यहाँ सही कर लीजिएगा। यहाँ पे आपके पाठ का क्या नाम होगा, हिंदी पाठ संचयन। पाठ्यपुस्तक क्या है आपकी, हिंदी पाठ संचयन, ठीक है, आप ठीक कर लीजिएगा इसे। इसके कवि सूरदास जी हैं। प्रसंग क्या है देखिए, आइए प्रसंग देखते हैं। तो ब्रज की बालाएं श्री कृष्ण के वियोग से बहुत ही दुखी हैं। श्री कृष्ण जो है वो मथुरा चले गए हैं, तो इससे जो ब्रज की बालाएं हैं, ब्रज की गोपियां हैं, वो काफी दुखी हैं। और दुखी व्यक्ति को सारा संसार क्या होता है, दुखमय प्रतीत होता है। गोपियों को भी सारी प्रकृति दुखी दिखाई दे रही है, परंतु मधुबन, मधुबन जहां पर श्री कृष्ण ने अपनी सारी क्रीड़ाएं की थी गोपियों के संग, वो हरा भरा और फूलता फलता दिखाई देता है। तो इसी कारण गोपियों के मन में उसके प्रति बहुत ही आश्चर्य, यानी मधुबन के प्रति बहुत ही आश्चर्य और विक्षोभ की भावना है। वे मधुबन को धिक्कारती हैं। मधुबन क्या है? वह स्थान है जहां पर कृष्ण और गोपियां सभी जो है वो क्रीड़ाएं करते हैं, लीलाएं करते हैं। तो वे उसे धिक्कारती हैं कि कृष्ण के वियोग से तुम दुखी नहीं हो, जबकि समस्त संसार दुखी है, तुम कैसे फल फूल रहे हो। ठीक है, तो ये इसका प्रसंग है। आइए अब हम इसकी व्याख्या को देखते हैं। तो देखिए, मधुबन तुम कत हरे, हरे यानी हरा भरा, विरह वियोग, ठीक है, विरह यानी प्रिय से अलग हो जाने का भाव, विरह शब्द का अर्थ होता है दुख। जब हम अपने प्रिय से अलग हो जाते हैं तो जो दुख होता है उसे हम कहते हैं विरह वियोग। श्याम सुंदर के ठाढ़े क्यों ना जरे, जरे यानी ठाढ़े क्यों ना जरे, जरे यानी जलना। मोहन बेनु, बेनु यानी बांसुरी, बजावत तुम तर शाखा टेकी खरे, शाखा यानी सखा, शाखा, ठीक है, शाखा, टेकी यानी टेक कर, ठीक है। तो देखिए क्या कह रही हैं, अब हम व्याख्या देखते हैं इन तीन पंक्तियों की कि कृष्ण दीवानी ब्रज बालाएं यानी कि गोपियां मधुबन को संबोधित करते हुए कहती हैं, मधुबन तुम कत रहत हरे, कहती हैं कि हे मधुबन तुम प्रियतम श्री कृष्ण की अनुपस्थिति में भी इतने हरे भरे क्यों दिखाई दे रहे हो और कैसे दिखाई दे रहे हो। श्याम सुंदर विरह वियोग श्याम सुंदर के, दूसरी पंक्ति देखते हैं, विरह वियोग श्याम सुंदर के ठाढ़े क्यों न जरे। श्याम सुंदर श्री कृष्ण के विरह वियोग रूपी ज्वाला में तुम खड़े खड़े ठाढ़े, ठाढ़े यानी खड़े खड़े जल क्यों नहीं गए। जिस पल तुम्हारा अपने प्रियतम श्री कृष्ण से विछोह हुआ यानी कि वियोग हुआ, उसी पल तुम्हें जलकर राख हो जाना चाहिए।
तुमको भी हमारी तरह कृष्ण वियोग से दुखी होना चाहिए था। क्या तुम उन दिनों को भूल गए हो? इन दिनों को जब मोहन, अंतिम पंक्ति देखिए, मोहन बेनु बजावत तुम तर सखा टेकी खरे। कि क्या तुम उन दिनों को भूल गए हो जब कृष्ण तुम्हारे नीचे तुम्हारी शीतल सुखद छाया में बांसुरी बजाया करते थे और तुम्हारी डाली के सहारे खड़ा हुआ करते थे, तुम्हारी डाली का सहारा लेकर खड़ा हुआ करते थे। क्या तुम उन दिनों को भूल गए हो? ठीक है, देखिए, मोहे थावर अरु, अरु यानी और, जड़ जंगम, जड़ जंगम का मतलब होता है चेतन यानी कि सजीव और अचेतन यानी कि निर्जीव। मुनि ध्यान, मुनिजन ध्यान टरे, वह चितवनी तुम मत न धरत, फिरी फिरी पुहुप, पुहुप यानी फूल, धरे, सूरदास प्रभु बिरह दावानल। दावानल का मतलब होता है जंगल की आग। नखसिख लौ नजर, नजरे, नखसिख यानी नख से सिख तक, यानी पैर के नाखून से सर तक, ठीक है, नख से सिर तक। तो आइए देखते हैं तो क्या कह रहे हैं, मोहे थावर अरु जड़ जंगम मुनि जन ध्यान, उनकी बांसुरी की सुरीली तान सुनकर जड़ जंगम यानी कि चेतन अचेतन सजीव निर्जीव सभी मोहित हो जाते थे, किसी को अपनी सुधि नहीं रहती थी। यहाँ तक कि सम्मोहनकारी उस मुरली की तान को सुनकर जो मुनि तपस्वी थे उनका ध्यान भी भंग हो जाता था, वे भी ध्यान नहीं लगा पाते थे, वे भी ब्रह्म सुख को भूलकर, उस ब्रह्मा का ध्यान को भूलकर बांसुरी की तान सुनने लगते थे। ठीक है, तो वह चितवनी तुम मन न धरत, फिरी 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 पुष्प धरत। आश्चर्य है, तुम इतना ही नहीं, तुम श्री कृष्ण की उस मधुर चितवन का भी ख्याल नहीं ला रहे हैं, ख्याल नहीं, ख्याल नहीं कर रहे हो, उसे भूल गए हो और उसे भूल कर तुम बार बार नए नए फूल को धारण कर रहे हो। मधुबन तो वन है ना, वो वो मधुबन को धिक्कार रही है कि यहाँ पर श्री कृष्ण ने लीला की और तुम उनके जाने से बिल्कुल भी दुखी नहीं हो और नए नए पुष्प धारण कर रहे हो। यह तो हद दर्जे की कृतज्ञता है। कृतज्ञता का मतलब क्या होता है? जो आपके आभार को भूल जाए। फिर कहती हैं, सूरदास प्रभु विरह दावानल नख सिख लो नजरे। तुम्हें तो भगवान श्री कृष्ण के विरह की अग्नि में नख से सिर तक, सिख तक यानी कि सिर से पैर तक जलकर खाक हो जाना चाहिए था, परंतु तुम अब भी हरे भरे खड़े हो। छी छी, कैसा तुम्हारा यह प्रभु के प्रति प्रेम है, यानी कि वे धिक्कार रही हैं मधुबन को धिक्कार रही हैं कि तुम प्रभु के वियोग में क्यों नहीं तड़प रहे हो, जिस तरीके से हम तड़प रहे हैं, हम दुखी हैं, तुम क्यों दुखी नहीं हो, तुम हरे भरे क्यों दिखलाई दे रहे हो, क्या तुम प्रभु के उस आभार को भूल गए हो। तो यहाँ पर उन्होंने मधुबन को धिक्कारा है। आइए अब हम इस पद के विशेष को देख लेते हैं। विशेष को यदि देखें तो देखिए पहला, इसमें श्री कृष्ण के प्रति गोपियों का जो आगाढ़ प्रेम है उसे दिखलाया गया है। मधुबन पर चेतना का आरोप किया गया। मधुबन को किसी व्यक्ति की तरह, मधुबन क्या है, एक वन है, जंगल है, ठीक है, लेकिन उसको इस तरीके से धिक्कारा गया है जिससे लग रहा है कि वह कोई व्यक्ति है। और यहाँ पर क्या किया गया है, इसी को हम कहते हैं मानवीकरण करना। यहाँ पर प्रकृति का मानवीकरण करके गोपियों का जो प्रेम है उसे दिखलाया गया है। गोपियों की मानसिक दशा का भी वर्णन किया गया है, उनके विरह का वर्णन किया गया है। मधुबन को उपालंभ, उपालंभ यानी शिकायत करना, ठीक है, उसकी शिकायत भी करके कृष्ण भक्ति का, कृष्ण भक्ति के अनन्य प्रेम को दिखलाया गया है, गोपियों की अनन्य भक्ति को दिखलाया गया है। और यहाँ पर प्रकृति का उद्दीपन के रूप में भी चित्रण किया गया। तो ये आप देख सकते हैं, या इस पद की विशेषता है। तो यहाँ पर दो वात्सल्य के पद और दो भ्रमर गीत के पद जो है वह बता दिए गए हैं। यदि आपके लिए यह वीडियो उपयोगी है, उपयोगी लगे आपको, तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे इसी पाठ से संबंधित और भी वीडियो मैं लाती रहूंगी। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।